मित्रता। जब कोई युवा अपने घर से बाहर संसार में अपनी स्थिति जमाता है, तब पहली कठिनता उसे मित्र चुनने में पड़ती है। मित्रों के चुनाव की उपयुक्तता पर उसके जीवन की सफलता निर्भर हो जाती है, क्योंकि संगति का गुप्त प्रभाव हमारे आचरण पर बड़ा भारी पड़ता है। ऐसे लोगों का साथ करना बुरा है जो हमसे अधिक दृढ़ संकल्प रखते हैं, क्योंकि हमें उनकी हर बात बिना विरोध के मान लेनी पड़ती है। पर ऐसे लोगों का साथ करना और भी बुरा है जो हमारी ही बात को ऊपर रखते हैं, क्योंकि ऐसी दशा में न तो हमारे ऊपर कोई नियंत्रण रखता है और न हमारे लिए कोई सहारा रहता है। एक प्राचीन विद्वान का वचन है,
विश्वास पात्र मित्र से बड़ी भारी रक्षा रहती है। जिसे ऐसा मित्र मिल जाए, उसे समझना चाहिए कि खजाना मिल गया है।
हमें अपने मित्रों से ऐसी आशा रखनी चाहिए कि वे उत्तम संकल्पों से हमें दृढ़ करेंगे, दोषों और त्रुटियों से हमें बचाएंगे, हमारे सत्य, पवित्रता और मर्यादा के प्रेम को पुष्ट करेंगे। जब हम कुमार्ग पर पैर रखेंगे तब वे हमें सचेत करेंगे। जब हम निराश होंगे तब हमें उत्साहित करेंगे और हमें उत्तमता पूर्वक जीवन निर्वाह करने में वे हर तरह से हमारी सहायता करेंगे। मित्र सच्चे पथ प्रदर्शक के समान होना चाहिए जिस पर हम पूरा विश्वास कर सकें। मित्र भाई के समान होना चाहिए जिसे हम अपना प्रीति पात्र बना सकें। राम धीर और शांत प्रवृत्ति के थे, लक्ष्मण उग्र और उद्यत स्वभाव के थे, पर दोनों भाइयों में अत्यंत स्नेह था। उन दोनों की मित्रता खूब निभी। मित्रता के लिए यह आवश्यक नहीं कि दो मित्र एक ही प्रकार का काम करते हों या एक ही रुचि के हों। हम चाहते हैं कि जो गुण हम में नहीं है वो हमारे मित्र में हो। चिंताशील मनुष्य प्रफुल्लित चित्त का साथ ढूंढता है, निर्बल बली का और धीर उत्साही का। उच्च आकांक्षा वाला चंद्रगुप्त युक्ति और उपाय के लिए चाणक्य का मुंह ताकता था। नीति विशारद अकबर मन बहलाने के लिए बीरबल की ओर देखता था। कुसंग का ज्वर सबसे भयानक होता है। बहुत से लोग ऐसे होते हैं जिनके घड़ी भर साथ से भी बुद्धि भ्रष्ट हो जाती है। बुराई अटल भाव धारण करके बैठ जाती है।
बुरी बातें हमारी धारणा में बहुत दिनों तक टिकती हैं। अतः हमें पूरी चौकसी रखनी चाहिए और ऐसे लोगों का साथ नहीं बनाना चाहिए जो अश्लील, अपवित्र और फूहड़ बातों से हमें हंसाना चाहें। नहीं तो हमारा विवेक कुंठित हो जाएगा और हमें भले बुरे की पहचान न रह जाएगी। अतः हृदय को उज्जवल और निष्कलंक रखने का सबसे अच्छा उपाय यही है कि बुरी संगत से बचा जाए। एक पुरानी कहावत है, काजल की कोठरी में कैसो ही सयानो जाए, एक लीक काजल की लागी है, पै लागी है। बुरे लोगों की संगति में जाने पर हम अपने आप को कितना भी बचाएं, बुरा प्रभाव पड़ ही जाता है।